नमस्कार दोस्तों, RC study में आपका स्वागत है। आज हम लोग अध्ययन करेंगे द्रव्यमान तथा भार में अंतर, यानी क्या होते हैं। तो द्रव्यमान जो होते हैं, द्रव्यमान वस्तु के द्रव्य अथवा पदार्थ की मात्रा होती है, उसे द्रव्यमान कहते हैं। लेकिन जो भार होते हैं वो पृथ्वी द्वारा वस्तु पर पृथ्वी के केंद्र की ओर लगे गुरुत्व बल के बराबर होता है। यानी जो भार होता है यह बदलता रहता है, यानी भार बराबर द्रव्यमान गुणे गुरुत्वीय त्वरण को कहते हैं। अब दूसरा जो है अंतर कि द्रव्यमान में केवल परिमाण होता है, यह एक अदिश राशि है, और भार में परिमाण और दिशा दोनों होते हैं, यह एक सदिश राशि होती है। द्रव्यमान जो होता है, द्रव्यमान को भौतिक तुला द्वारा मापा जा सकता है और भार को कमानीदार तुला द्वारा मापा जा सकता है। फिर जो है अगला अंतर, द्रव्यमान का एसआई मात्रक किग्रा होता है, लेकिन भार का एसआई मात्रक जो होता है न्यूटन होता है। द्रव्यमान जैसे स्थान परिवर्तन करते हैं तो द्रव्यमान नहीं बदलता है, लेकिन भार स्थान परिवर्तन के कारण चेंज हो जाता है। जैसे स्थान परिवर्तन से भार बदल जाता है क्योंकि गुरुत्वीय त्वरण जी में भी परिवर्तन होता है।